है nitrogen का, तो centrifugation जैसे ही हम करते हैं, हमें पता चल जाता है कि DNA में N15 है, अब यही वाला cell जो है, यह हमने transfer कर दिया एक ऐसे medium में, जिसमें normal वाला ammonium chloride था, यानी N14 वाला isotope था, उसके बाद हमने देखा कि जब वो divide करा, division हुई, after 20 minutes, after 40 minutes, तो उसमें कुछ changes आए, वो changes क्या थे यह changes थे, N15 वाला जो DNA था, वो वाला जो isotope था, after 20 minutes, उसने, अब यह parent strand है, दो, इन्होंने दो नए hybrid वाला जो यह दिखिए, दो नए strand बनाए, तो यहाँ पे hybrid DNA जो है बना, जिसकी intermediate density थी, जिसकी generation है 1, लेकिन जैसे 40 minutes के बाद हमने देखा कि क्या changes आए, तो second generation में हमने द देखा कि अभी भी एक parent strand है, एक new strand है, यह क्या बता रहा है, हमें यह diagram है बता रहा है, कि यह जो replication है DNA की, वो semi conservative type of replication है, जिसमें एक parent रहेगा और एक नया strand जो है वो बनेगा,